Hello Everyone, TI series में आप सभी का स्वागत है और आज डे नंबर 30 है। तो चलिए क्लास की ओर चलते हैं, देखते हैं आज टीआई में क्या है। देखिए क्लास की ओर जाने से पहले अगर आप सभी को notes की आवश्यकता हो तो NetwalaBhaiya का TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन कर ले, साथ ही साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि समय समय पर आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे क्लासेस की। तो चलिए देखते हैं क्लासेस की ओर, देखते हैं क्या दिया गया है। The following table show the percentage of students, boys and girls, who have successfully completed their respective academic programs, namely BA, BSc, BCom, BBA, BCA, BTech in a college. Based on the data in the table, answer the question 1 to 5. इसमें कुछ प्रोग्राम्स के नेम दिए गए हैं और बॉयज और गर्ल्स के कुछ परसेंटेज दिए गए हैं जो सक्सेसफुली कंप्लीट किए हैं अपने प्रोग्राम को। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। देखिए क्वेश्चन में पूछा गया है if the number of boys and girls successfully completing the BA program are same, then what is the ratio between the number of boys to the number of girls in BA program. ठीक है, इसमें बॉयज और गर्ल्स का बीए प्रोग्राम का रेशियो पूछा गया है और कहा गया है अगर बॉयज और गर्ल्स जो सक्सेसफुली कंप्लीट किया है बीए प्रोग्राम वो दोनों सेम है, ऐसा कहा गया है क्वेश्चन में। तो चलिए देखते हैं, अगर बॉयज इक्वल टू सौ एक्स है और गर्ल्स इक्वल टू सौ वाई है, ये दोनों कहा गया कि बराबर है। तो देखिए सौ एक्स का अस्सी परसेंट इज टू सौ वाई का, सॉरी बराबर सौ वाई का साठ परसेंट, साठ परसेंट था ना, साठ परसेंट गर्ल्स तो साठ परसेंट, ठीक है। तो देखिए कट करिए, ये सौ से तो ये सौ कट गया, ये सौ से ये सौ कट गया, जीरो से जीरो, देखिए एक्स डिवाइडेड बाय वाई साठ एट, तो टू थ्री ज़ा फोर, सॉरी टू थ्री ज़ा सिक्स और टू फोर जाए, तो इसका रेशियो थ्री इज टू फोर आ गया, ऑप्शन नंबर फोर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा गया है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है in BCom programme 44% of total student passed. If the total number of boys in BCom is 200, then what is the total number of girls in BCom? इसमें पूछा गया है, पहले इसमें दिया गया है कि चौवालीस परसेंट जो है वो टोटल स्टूडेंट पास किया है, तो चलिए लिखते हैं। और दिया गया है total number of boys BCom का 200 है और पूछा गया है कि गर्ल्स टोटल कितना है बीकॉम में, यही पूछा गया है। तो चलिए देखते हैं total number of student, total number of student, students कितना है ये तो पता नहीं है, तो x मान लेते हैं, ठीक है। फिर total number of student passed, passed कितना दिया गया है चौवालीस परसेंट, तो x का चौवालीस परसेंट पास है, ठीक है, x का चौवालीस परसेंट पास है। फिर निकालते हैं टोटल नंबर ऑफ बॉयज कितना दिया गया है, 200 दिया गया है। Total number of, total number of boys 200 दिया गया ना, 200। टोटल नंबर ऑफ गर्ल्स निकालना है, तो मान लीजिए girls, total number of girls कितना है, y, y का वैल्यू निकालना होगा, ठीक है। फिर देखिए पास्ट बॉयज, बॉयज कितना पास किया है, बॉयज पास्ट, बॉयज कितना है टोटल 200 है, 200 का कितना पास किया है चलिए देखते हैं। बॉयज का बी देख लेते हैं किसका, बीकॉम का। देखिए बीकॉम का बॉयज कितना है 40%, यानी 40% पास किया है, तो 200 का 40% निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, 80 आ जाएगा, 80 आ जाएगा ना। इसी तरह गर्ल्स का निकाल लीजिए, गर्ल्स पास्ड कितना है, गर्ल्स टोटल वाई, वाई का कितना परसेंट पास्ट स्टूडेंट देखिए कितना है, बीकॉम का पास 60%, तो लिखिए वाई का 60%, वाई का 60%, तो आ जाएगा 0.60 वाई आएगा ना। तो चलिए देखते हैं Total passed student equal to total passed student students equal to boys passed plus girls passed, girl passed. देखिए total number of student pass कितना हुआ है, x का चौवालीस परसेंट यानी zero point four four x pass हुआ है, इक्वल टू बॉयज कितना पास हुआ है अस्सी प्लस गर्ल्स कितना पास हुआ है zero point six zero Y, इतना पास हुआ है ना। तो चलिए x का वैल्यू पहले निकालते हैं ताकि x का पुट करें तो y का आ जाएगा। तो x का वैल्यू कैसे निकलेगा, टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट कितना है, रुकिए इसको साइड में लिख लेते हैं ना नीचे, ताकि total students student equal to boys, total boys plus girl होगा ना। तो टोटल स्टूडेंट कितना है, टोटल स्टूडेंट x है, तो total student x equal to boys कितना है टोटल, टोटल बॉयज 200 प्लस टोटल गर्ल्स कितना निकाले थे, y माने थे। तो देखिए x का वैल्यू आ गया ना 200 प्लस y, तो इसको पुट कर दीजिए यहाँ 0.44, x का वैल्यू 200 plus y equal to 80 plus 0.60 y आ गया। अब इसको इस इक्वेशन को सॉल्व कीजिए, तो सॉल्व करेंगे कितना आएगा, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो चार दुनिया आठ, चार दुनिया आठ, जीरो से जीरो कैंसिल, ठीक है ना। तो चलिए अब इसको मल्टीप्लाई कीजिए, कितना आएगा plus zero point four four y, multiply करेंगे आ गया। चलिए आगे चलिए, eighty plus zero point six zero y, अब इसको इधर कीजिए तो eighty eight minus zero sorry eighty equal to zero point six zero y, ये इधर आएगा तो माइनस में आ जाएगा, तो zero point four four y हो गया, हो गया ना। अब इसको माइनस करेंगे कितना आएगा, आठ आएगा, इक्वल टू कितना हो जाएगा, दस में चार गया छः एंड पांच में चार गया एक, जीरो वाई हो गया ना। अब देखिए यहाँ पे लिख देती हूँ, Y equal to eight divided नीचे आ जाएगा सोलह, जीरो पॉइंट, ये जीरो को ऊपर करेंगे तो यहाँ आ जाएगा हंड्रेड, आठ दूनी सोलह, दो पचे दस, तो कितना आ गया आंसर आ गया फिफ्टी। तो इसका ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा। समझ में आ गया ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। ठीक है, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, if the total number of boys and girls in each program is 150 and 120 respectively, then what is the approximate overall pass percentage of the college, है ना। देखिए जब भी परसेंटेज की बात पर पूछा जाए और परसेंटेज और वैल्यू दिया जाए तो वैल्यू का कोई मतलब ही नहीं रह जाता है, है ना। तो चलिए देखते हैं ओवरऑल बॉयज और ओवरऑल, ओवरऑल गर्ल्स कितना है। देखिए इसको ऐड कीजिए, बॉयज टोटल कितना है देखिए तो कितना होगा, देखिए आठ आठ सोलह चार बीस, बीस और नौ उनतीस, उनतीस और एक तीस, तीस और छह छत्तीस, छत्तीस और सात तैतालीस, फोर हंड्रेड थर्टी परसेंट। इसको जोड़िए, देखिए एक दो तीन छः, छः चौक चौबीस, चौबीस और छः तीस और दो बत्तीस और सात उनचालीस, तीन सौ नब्बे परसेंट हो गया ना। अब ये दोनों को ऐड कर देते हैं, ठीक है, कितना है पहले देखते हैं, चार सौ तीस और देखिए चार सौ तीस परसेंट प्लस तीन सौ नब्बे, दोनों को ऐड करेंगे कितना आएगा, जीरो नौ और दो बारह के दो, चार तीन सात और एक आठ, डिवाइडेड बाय ओवरऑल कितना है, ओवरऑल देखिए कितना है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः बॉयज और छः गर्ल्स, तो कितना हो गया बारह हो गया, डिवाइडेड बाय ट्वेल्व करेंगे तो देखिए ये अप्रोक्स में कितना आ जाएगा सिक्सटी, ये आएगा सिक्सटी नाइन परसेंट। इसको कट कीजिएगा तो आएगा sixty eight point three three percent, तो अप्रोक्स में ले लेंगे इसको सिक्सटी नाइन परसेंट। तो इसका ऑप्शन नंबर सेकेंड हो गया, हो गया ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, if the ratio between the number of boys to the number of girls in BCA program is four is to one, then what is the ratio between the number of boys who have successfully completed BCA to the number of girls who have successfully completed BCA. देखिए इसमें रेशियो दिया गया है बॉयज और गर्ल्स का बीसीए प्रोग्राम का, ठीक है, और उसमें पूछा गया है रेशियो ही कि कितना सक्सेसफुली वो कंप्लीट किया है बीसीए में बॉयज और गर्ल्स का। तो चलिए देखते हैं बॉयज का रेशियो कितना दिया हुआ है, मानिए फोर एक्स दिया गया है इनटू बॉयज का देखिए सक्सेसफुली बीसीए में कितना कंप्लीट किया है। देखिए बीसीए में बॉयज कितना है सत्तर परसेंट और गर्ल्स अस्सी परसेंट, ठीक है, तो सत्तर percent is to BCA girls का एक्स इंटू कितना था अस्सी परसेंट था, था ना अस्सी परसेंट डिवाइडेड बाई हंड्रेड। अब इसको कट कर दीजिए, जीरो से जीरो, एक्स से एक्स, जीरो से जीरो, फोर टू ज़ा एट, तो इसका आ गया ना सेवन पॉइंट टू, तो हो गया सेवन इज टू टू, यानी ऑप्शन नंबर फोर, सेवन इज टू टू हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है if the total number of girls in each academic program is 90, ठीक है, then what is the total number of girls who have successfully completed the academic program of from the college, ठीक है। इसमें पूछा गया है, बताया गया है कि 90 जो है वो ईच एकेडमिक प्रोग्राम का दिया गया है गर्ल्स का, ठीक है, और उसमें पूछा गया है सक्सेसफुली कंप्लीटेड कितना है कॉलेज में। तो देखिए 90 दिया हुआ ईच का, तो 90 को 90 का चलिए निकालते हैं पहले गर्ल्स का टोटल कितना है। देखिए गर्ल्स का टोटल कितना निकाले थे 390%, तो 90 का 390% निकालेंगे तो कितना आ जाएगा 390% निकाल दीजिए तो कितना आ जाएगा नौ नौ इक्यासी के एक, हाथ में आठ, नौ तिया सत्ताईस और आठ कितना पैंतीस, आ गया ना आंसर 351, ऑप्शन नंबर थर्ड खत्म। अगर आप सभी को क्लासेस पसंद आ रही हो तो प्लीज लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। चलिए थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। बाय।